नमस्कार बच्चों, बोर्ड ने कक्षा दस के लिए जो गणित का मॉडल पेपर जारी किया है बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए, उसका खंड ए और ब वो हम कर चुके हैं। आज हम देखते हैं इस वीडियो में खंड से, जिसमें तीन अंक के प्रश्न आएंगे और प्रत्येक प्रश्न है वो हमें अथवा के अंदर दिया होगा, यानी कि हमारे पास दो ऑप्शन है, प्रत्येक प्रश्न में हम दोनों में से एक प्रश्न है वो हल कर सकते हैं। सोलह नंबर प्रश्न हमें दे रखा है, निम्नलिखित बंटन का समांतर माध्य कल्पित माध्य विधि से ज्ञात कीजिए। माध्य ज्ञात करने की तीन विधि हैं, तो यहाँ पे हमें विधि का नाम दे रखा है कल्पित माध्य विधि, तो हमें इसी विधि से इस प्रश्न को हल करना होगा। सबसे पहले हम देखें, ये जो प्रश्न है वो चौदह नंबर प्रश्नावली यानी कि माध्य माध्यक और बहुलक में से है और नए सिलेबस में ये प्रश्नावली है तेरह नंबर। हमें वर्ग अंतराल और बारंबारता दे रखी है, तो एक तरफ तो हमें दे रखा है वर्ग अंतराल, हम अथवा से पहले वाला प्रश्न कर रहे हैं पहले वर्ग अंतराल, और एक तरफ दे दी बारंबारता, बारंबारता को लिखते हैं हम एफ से। वर्ग अंतराल हमें दे रखा है दस से पच्चीस, पच्चीस से चालीस, चालीस से पचपन, फिर पचपन से सत्तर, सत्तर से पिचासी और पिचासी से सौ। और बारंबारता है वो हमें दे रखी है दो, तीन, सात, छः, छः और छः। चाहे हमें किसी भी विधि से माध्य ज्ञात करना हो, सबसे पहले हमें वर्ग चिन्ह एक्स ज्ञात करना होगा। चाहे हम प्रत्यक्ष विधि से माध्य ज्ञात करें या कल्पित विधि से माध्य ज्ञात करें या पग विचलन विधि से माध्य ज्ञात करें, सबसे पहले वर्ग चिन्ह एक्स ज्ञात करते हैं। और वर्ग चिन्ह एक्स ज्ञात करने का तरीका क्या है कि जो भी हमें वर्ग अंतराल दे रखा है उसमें निम्न सीमा और ऊपरी सीमा यानी कि जो दोनों संख्याएं हैं इन दोनों को जोड़ के और दो का भाग दे देंगे तो 25 और 10 ये हो जाएंगे 35, और 35 में दो का भाग देंगे ये आएगा 17.5 यानी कि साढ़े सत्रह। फिर आगे वाले वर्ग अंतरालों में हम देखें कि यहाँ पे x का मान क्या आएगा, तो एक तो यहाँ पे हमें जो सभी वर्ग अंतराल दे रखे हैं वो सतत वर्ग अंतराल दे रखे हैं, यानी कि पहला वर्ग है वो 25 पे समाप्त हो रहा है, दूसरा वर्ग 25 से शुरू हो रहा है, दूसरा वर्ग 40 पे समाप्त हो रहा है और तीसरा वर्ग 40 से शुरू हो रहा है, तीसरा वर्ग 55 से समाप्त हो रहा है और चौथा वर्ग है वो 55 से शुरू हो रहा है। इसी प्रकार जो अगला वर्ग है वो 70 से समाप्त हो रहा है, 70 से शुरू हो रहा है, पिचासी पे समाप्त हो रहा है, अगला वर्ग पिचासी से शुरू हो रहा है। यानी कि पहला वर्ग अंतराल जिस संख्या से समाप्त हो रहा है अगला वर्ग अंतराल उसी संख्या से शुरू हो रहा है, तो उसे तो हम कहते हैं सतत वर्ग अंतराल।
और दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि इनका जो वर्ग अंतराल है वो क्या दे रखा है। तो सभी के अंदर हम अंतराल देखें तो हमें पंद्रह का अंतराल दे रखा है। पच्चीस में से दस घटाएंगे पंद्रह बचेंगे, चालीस में से पच्चीस घटाएंगे तो ये भी पंद्रह बचेंगे, पचपन में से चालीस घटाएंगे पंद्रह बचेंगे। अंतराल सभी में समान दे रखा है। तो जब हमें सतत वर्ग अंतराल दे रखा हो और सभी के बीच में अंतराल भी अगर समान दे रखा है तो जो हमने पहला x का मान ज्ञात किया है इसमें इनके बीच का जो अंतराल है वो जोड़ते जाएंगे तो आगे के x के मान है वो हमें प्राप्त हो जाएंगे। यानी कि आगे के जो वर्ग अंतराल है उनसे x ज्ञात करेंगे तो हमें संख्याओं को जोड़ के और उसमें दो का भाग देने की आवश्यकता नहीं है। वैसे भी हम ज्ञात कर सकते हैं x का मान, और इस प्रकार से ये क्या हो जाएगा, थोड़ा आसान हो जाएगा। तो वर्ग अंतराल है वो पंद्रह आ रहा है इनका, तो पहला x का मान सत्रह पॉइंट पाँच है, इसमें पंद्रह जोड़ेंगे तो सत्रह और पंद्रह हो जाएंगे बत्तीस, तो अगला x का मान आ जाएगा बत्तीस पॉइंट पाँच। फिर इससे आगे वाला x का मान ज्ञात करेंगे तो बत्तीस पॉइंट पाँच के अंदर पंद्रह जोड़ेंगे तो बत्तीस और पंद्रह होते हैं सैंतालीस, तो ये हो जाएंगे सैंतालीस पॉइंट पाँच। इससे आगे का x का मान ज्ञात करेंगे तो सैंतालीस में पंद्रह जोड़ देंगे तो ये हो जाएंगे बासठ पॉइंट पाँच। अब इससे आगे का x का मान ज्ञात करेंगे तो बासठ पॉइंट पाँच में पंद्रह जोड़ देंगे तो ये हो जाएंगे सतहत्तर पॉइंट पाँच। इससे आगे का x का मान ज्ञात करेंगे तो सतहत्तर पॉइंट पाँच में पंद्रह जोड़ देंगे तो ये हो जाएंगे बानवे पॉइंट पाँच। ये x के मान ज्ञात कर लिए। और वैसे भी हम देखें सौ और पिचासी है, इनको जोड़ेंगे ये आएंगे एक सौ पिचासी, और एक सौ पिचासी में फिर दो का भाग देंगे तो ये आएगा बानवे पॉइंट पाँच। एक्स का मान ज्ञात कर लिया। अब इसके बाद में हमें कल्पित माध्य विधि से माध्य ज्ञात करना है। सबसे पहले कल्पित माध्य ज्ञात करना होगा। तो कल्पित माध्य कैसे ज्ञात करेंगे, तो वो हम x के मान देखते हैं कि x के मान हमें कितने दे रखे हैं। तो x के हमें मान दे रखे हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि यहाँ चर x के, चर x के n बराबर छः मान दिए हैं, n बराबर छः मान दिए हैं और छः एक सम संख्या है तो छः में दो का भाग पूरा पूरा चला जाता है। तो आगे हम लिखेंगे अतः कल्पित माध्य a बराबर, अतः कल्पित माध्य a बराबर हो जाएगा छः बट्टे दोवां पद, छः में दो का भाग देंगे तीन बार तो तीनवां पद। अब ऊपर से तीसरा पद देख लेते हैं। तो ऊपर से तीसरा पद देखें हम तो एक दो तीन, तीन नंबर पे हमें संख्या दे रखी है सैंतालीस पॉइंट पाँच, तो इसका जो कल्पित माध्य है वो आ जाएगा सैंतालीस पॉइंट पाँच। पग विचलन विधि और जो कल्पित माध्य विधि है दोनों के अंदर ही हमें सबसे पहले कल्पित माध्य ज्ञात करना होगा। अब उसके बाद में कल्पित माध्य का अगर सूत्र देखें तो कल्पित माध्य एक्स बार बराबर होता है A plus sigma F I D I बट्टे सिग्मा एफ आई।
इनके सबसे पहले हमें d का मान ज्ञात करना होगा। तो x का मान ज्ञात करने के बाद में हम d का मान ज्ञात करते हैं और d बराबर होता है x i minus a i या x i minus a, x के मान में से a का मान घटाते जाएंगे तो वो d का मान प्राप्त हो जाएगा। अब इसको ज्ञात करने का एक आसान तरीका बताता हूं मैं आपको कि हमें a का मान प्राप्त हुआ है सैंतालीस पॉइंट पाँच, तो इसके सामने d का मान जीरो आएगा, क्योंकि x में से एक घटाएंगे तो सैंतालीस पॉइंट पाँच में से सैंतालीस पॉइंट पाँच घटाएंगे तो ये जीरो बचेगा। अब ऊपर के जो d के मान है वो माइनस में आएंगे और नीचे के जो d के मान है वो हमेशा प्लस में आएंगे। अब हमारे पास वर्ग अंतराल है वो पंद्रह था। वर्ग अंतराल ध्यान रखना है, ये जो तरीका है वो केवल उन्हीं वर्ग अंतरालों में काम में आएगा जिनमें एक तो हमें सतत वर्ग अंतराल दे रखा हो और दूसरा इनके बीच का जो वर्ग अंतराल है वो सभी वर्गों में एक जैसा दे रखा हो। तो वर्ग अंतराल पंद्रह दे रखा है तो ऊपर की तरफ भी पंद्रह पंद्रह जोड़ते जाते हैं और नीचे की तरफ भी पंद्रह पंद्रह जोड़ते जाते हैं। जीरो में पंद्रह जोड़ेंगे पंद्रह, फिर पंद्रह में पंद्रह जोड़ेंगे तीस, इसी प्रकार नीचे की तरफ जीरो में पंद्रह जोड़ेंगे पंद्रह, फिर पंद्रह में पंद्रह जोड़ेंगे तीस और तीस में पंद्रह जोड़ेंगे पैंतालीस। और वैसे भी हम निकाल के देखें तो यही मान आएंगे। जैसे कि अंतिम d का मान निकालें तो x में से a घटाना है, तो x का मान तो हमें दे रखा है बानवे पॉइंट पाँच और इसमें से a घटाएंगे a एस सैंतालीस पॉइंट पाँच, पाँच में से पाँच घटाएंगे जीरो, पॉइंट के नीचे पॉइंट, दो में से सात जाएंगे नहीं, उधार लेंगे, बारह में से सात घटाएंगे पाँच, फिर आगे हमारे पास यहाँ पे बचेगा आठ, आठ में से चार घटाएंगे चार, ये आएगा पैंतालीस पॉइंट जीरो यानी कि पैंतालीस। डी का मान ज्ञात कर लिया। उसके बाद में एफ गुणा डी दे रखा है सूत्र में, तो एफ और डी के मान का हम गुणा करते हैं, एफ गुणा डी, तो जो डी का मान जीरो आया है उसके सामने तो एफ और डी का गुणनफल है वो जीरो आएगा। सात को जीरो से गुणा करेंगे जीरो, एफ और डी का जो कॉलम है इनको आपस में गुणा करना है। ऊपर के जो मान है वो आएंगे माइनस में और नीचे के मान आएंगे प्लस में। दो का तीस से गुणा करते हैं साठ, तीन का पंद्रह से गुणा करते हैं पैंतालीस, सात का जीरो से गुणा जीरो आ गया, छः का पंद्रह से गुणा करेंगे पंद्रह छक्के नब्बे, छः का तीस से गुणा करेंगे तो छः तीन अठारह एक सौ अस्सी, और छः का पैंतालीस से गुणा करेंगे तो छः पंजे तीस, हासिल बचेंगे तीन, और छः चौके चौबीस और तीन सत्ताईस। अब उसके बाद में सिग्मा, सिग्मा का मतलब होता है योग, तो एफ और डी का जो हमने गुणा किया है उसका योग करना है, और नीचे दे रखा है सिग्मा एफ आई यानी कि एफ के मानों का हमें योग करना है। तो यहाँ पे शब्द लिखेंगे योग और आगे एफ का योग कर देंगे और एफ और डी का जो गुणा किया है उसका योग कर देंगे।
एफ का योग करें तो छः तीन अठारह, अठारह और दस हो जाएंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस, इन सभी का योग तो आ रहा है तीस। एफ और डी के गुणनफल का योग करेंगे तो माइनस के जो संख्या है उनको एक तरफ जोड़ देते हैं और प्लस की संख्याओं को एक तरफ जोड़ लेते हैं। पहले माइनस के साठ और पैंतालीस ये हो जाएंगे माइनस के एक सौ पाँच और प्लस के हम जोड़ें तो ये हो जाएंगे पाँच सौ चालीस। अब ऊपर की संख्या माइनस की, नीचे की संख्या प्लस की है, तो विपरीत चिन्ह की संख्या इनका घटाव होगा। इनका घटाव करते हैं तो पाँच सौ चालीस में से एक सौ पाँच घटाएंगे तो पाँच सौ चालीस में से सौ घटा देंगे तब तो ये चार सौ चालीस बचेंगे और उसमें से पाँच घटाएंगे तो ये बचेंगे चार सौ पैंतीस। बड़ी संख्या प्लस के तो प्लस के चार सौ पैंतीस बचेंगे। अब माध्य का सूत्र लिखेंगे, कल्पित विधि से, विधि का नाम लिखेंगे, कौन सी विधि से हम कर रहे हैं, तो कल्पित विधि से माध्य एक्स बार बराबर सूत्र होता है A plus sigma F D बटे सिग्मा एफ। ए का मान जो हमने ज्ञात किया था सैंतालीस पॉइंट पाँच plus sigma F D, F और डी का जो गुणनफल है इनका योग आया हमारे पास चार सौ पैंतीस और भाग में है सिग्मा एफ, तो सिग्मा एफ बारंबारताओं का योग ये हमारे पास है तीस। अब सबसे पहले चार सौ पैंतीस में हम तीस का भाग देंगे तो तीस को हम लिख सकते हैं तीन गुणा दस, तो पहले हम इसमें तीन का भाग दे दें और जो भागफल प्राप्त होगा उसमें दस का भाग देंगे तो एक अंक छोड़ के पॉइंट लगा देंगे, या फिर अगर पॉइंट आएगा तो पॉइंट एक अंक बाईं तरफ चला जाएगा। सबसे पहले चार सौ पैंतीस है, इसके अंदर तीन का भाग देते हैं तो तीन एकम तीन, चार में से तीन घटाएंगे एक, अगला अंक है तीन, भाग जाएगा चार बार, चार तीन बारह, तेरह में से बारह घटाएंगे एक और अगला अंक दे रखा है पाँच, तो पाँच तीन हो जाएंगे पंद्रह, इनकी ये भाग जाएगा एक सौ पैंतालीस बार। और फिर उसमें क्योंकि हमने तीन का ही भाग दिए, तीस का भाग देना था तो अब दस का भाग देंगे तो एक अंक छोड़ के पॉइंट लगा देंगे, तो सैंतालीस पॉइंट पाँच प्लस चार सौ पैंतीस में तीस का भाग देंगे ये आएगा चौदह पॉइंट पाँच। अब इनको जोड़ देते हैं, सैंतालीस पॉइंट पाँच में हमें जोड़ना है चौदह पॉइंट पाँच, पाँच में पाँच जोड़ेंगे दस, हासिल लगी एक, पॉइंट के नीचे पॉइंट, सात और चार ग्यारह और एक हासिल बारह, चार और एक पाँच और एक हासिल छः, यह आ जाएगा बासठ पॉइंट जीरो यानी कि बासठ। सोलह नंबर प्रश्न के अथवा में हमें दे रखा है, नीचे दिया हुआ बंटन एक कक्षा के चालीस विद्यार्थियों के बाहर दर्शा रहा है। एक तरफ बाहर दे रखा है वर्ग अंतराल में और एक तरफ विद्यार्थियों की संख्या है, और विद्यार्थियों का माध्यिक भार ज्ञात कीजिए। माध्यिक भार है वो हमें ज्ञात करना है, यानी कि इन आंकड़ों का माध्यिक ज्ञात करना है। हमारे पास तीन चीजें, माध्य, माध्यक और बहुलक।
माध्य, माध्यक और बहुलक। तो दो प्रश्न आएंगे बड़े, एक तीन नंबर का और एक चार नंबर का, और दोनों ही अथवा के आएंगे। तो इनमें या तो हमें माध्य और माध्यक अथवा में दे दें, या माध्यक और बहुलक दे दें, या फिर माध्यक और माध्य और बहुलक दे दें। तीनों में से दो चीजें अथवा में दी होंगी और उसमें से एक हमें ज्ञात करना होगा। माध्यक ज्ञात करना है तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कि हमें दे क्या रखा है। तो एक तरफ तो बाहर दे रखा है और बाहर हमें दे किस में रखा है, वर्ग अंतराल के रूप में। और एक हमें दे रखी है विद्यार्थियों की संख्या। विद्यार्थियों की संख्या वो बारंबारता का मान है, एफ का मान दे रखा है। ये विद्यार्थियों की संख्या ये दर्शा रही है कि ये जो हमें वर्ग अंतराल है वो कितनी बार आए, जैसे कि 50 से 55 किलोग्राम भार है वो कितने विद्यार्थियों का है, ठीक है, यानी कि ये 50 और 55 के बीच की संख्या वो कितनी बार लिखी गई है उस चीज को ये दर्शा रहा है। और वही क्या होती है, बारंबारता होती है। तो वर्ग अंतराल तो हमें दे रखा है 40 से 45, 45 से 50, 50 से 55, 55 से 60, 60 से 65, 65 से 70 और 70 से 75। बारंबारता जो विद्यार्थियों की संख्या है वो हमें दे रखी है 3, 5, 10, 8, 7, 4, 3। अब संख्या चाहिए हमें कुछ भी दे दे, माध्यक ज्ञात करने का तरीका एक ही रहेगा। जब हमें वर्ग अंतराल दे रखा हो, सबसे पहले माध्यक ज्ञात करने के लिए हमें सी एफ ज्ञात करना होगा। जैसे माध्य ज्ञात करने के लिए हमें वर्ग चिन्ह एक्स ज्ञात करना होता है, वैसे ही माध्यक ज्ञात करने के लिए संचयी बारंबारता सी एफ ज्ञात करते हैं। सी एफ ज्ञात कैसे करते हैं, पहली जो बारंबारता है वही पहली सी एफ का मान होगा। अब आगे की सी एफ ज्ञात करने के लिए जो हमारे पास सी एफ प्राप्त होगी उसमें आगे वाली बारंबारता एफ है वो जोड़ते जाएंगे। 3 में 5 जोड़ेंगे 8। अब आगे वाली सी एफ ज्ञात करेंगे तो 8 में 10 जोड़ेंगे 18, फिर 18 में 8 जोड़ेंगे 26, 26 में 7 जोड़ेंगे 33, फिर 33 में 4 जोड़ेंगे 37 और 37 में 3 जोड़ेंगे 40। जो अंतिम सी एफ आएगी वो इन सभी बारंबारताओं को जोड़ के लिखी गई है, तो ये इन सभी बारंबारताओं के योग के बराबर होगी। और माध्यक के अंदर बारंबारताओं के योग को हम एन से लिखते हैं, तो एन का मान आ गया 40। सबसे पहले यहाँ पे हमें माध्यक वर्ग का चयन करना होगा। तो जो एन का मान आया उस एन के अंदर 2 का भाग देते हैं, तो एन बट्टा दो बराबर, यहाँ एन बट्टा दो बराबर एन का मान है 40, बारंबारताओं का योग बट्टे दो, 40 में 2 का भाग देंगे ये जाएगा 20 बार। और 20 से ठीक बड़ी सी एफ संचयी बारंबारता देखते हैं, तो इससे ठीक बड़ी सी एफ, तो 3 है वो 20 से छोटी है, 8 है वो भी 20 से छोटी है, 18 है वो भी 20 से छोटी है, 26 है ये 20 से बड़ी आ गई, तो 20 से ठीक बड़ी सी एफ है वो 26 है। और 26 के सामने हम वर्ग देखें तो यहाँ पे हमें वर्ग अंतराल दे रखा है 55 से 60, तो अतः हमारा जो माध्यक वर्ग है, माध्यक वर्ग ये होगा 55 से 60। अब माध्यक वर्ग का जो हमने चयन किया है तो माध्यक है वो 55 और 60 के बीच में प्राप्त होगा, 55 से बड़ा और 60 से छोटा प्राप्त होगा। अब माध्यक का हम सूत्र लिख देखते हैं। माध्यक ज्ञात करने का सूत्र होता है L प्लस ब्रैकेट के अंदर एन बट्टा दो माइनस सी एफ भाग में एफ और गुणा में एच, इन सभी के मान लिखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एल। एल क्या होता है, जो हमारा माध्यक वर्ग है उसकी निम्न सीमा, माध्यक वर्ग 55 से 60 है तो इसकी निम्न सीमा है जो पहली संख्या है वो है 55। फिर हम देखते हैं एन बट्टा दो, एन में हमने दो का भाग दिया था तो ये हमें प्राप्त हुआ था 20। फिर हम देखते हैं सी एफ। सी एफ क्या होती है, जो हमारा माध्यक वर्ग है इस माध्यक वर्ग से जो पहली सी एफ है उसका मान लेना है। तो सी एफ बराबर पहली जो संचयी बारंबारता है वो है 18, उसके बाद में एफ बारंबारता, बारंबारता हमें माध्यक वर्ग की लेनी है और ये हमें दे रखी है 8। फिर एक इसके अंदर मान आएगा एच का। एच क्या होता है, वर्ग अंतराल ऊपरी सीमा माइनस निम्न सीमा। तो बाद वाली संख्या है वर्ग अंतराल की वो हमें दे रखी है 60 माइनस पहले वाली संख्या दे रखी है 55, 60 में से 55 घटाएंगे तो ये आएगा 5। अब सभी मान हमने ज्ञात कर लिए तो माध्यक का सूत्र लिखे उसमें मान लिख देंगे। तो अतः माध्यक बराबर सूत्र लिखेंगे L प्लस एन बट्टा दो माइनस सी एफ बट्टे एफ गुणा एच। एल के मान हमें दे रखे हैं पचपन प्लस एन बट्टा दो का मान है बीस माइनस सी एफ का मान है अठारह और भाग में एफ, एफ का मान हमने प्राप्त किया है आठ और गुणा में एच का मान है पाँच। तो पचपन प्लस पहले ब्रैकेट कॉल करें बीस माइनस अठारह, बीस में से अठारह घटाएंगे ये बचेंगे दो, भाग में आठ और गुणा में पाँच। अब आगे वाली तीनों संख्याएं गुणा और भाग में, इनका गुणा और भाग करते हैं तो पचपन प्लस दो के अंदर आठ का भाग चला जाएगा, दो और आठ दोनों में दो का भाग जा रहा है, दो में दो का भाग एक बार और आठ में भाग जाएगा चार बार, ये हमारे पास आएगा पाँच बट्टे चार। अब पहले पाँच के अंदर चार का भाग देना है, ज़्यादातर बच्चे पचपन में पाँच जोड़ के फिर चार का भाग देते हैं जो कि गलत है। पचपन यहाँ पे अलग पद है और पाँच बट्टा चार है वो एक अलग पद है, तो या तो इसको मिश्र भिन्न की वो भिन्न की तरह हल कर सकते हैं, पचपन को पचपन बट्टा एक लिखकर अब लघुत्तम लेके हल कर सकते हैं। और दूसरा तरीका, पहले पाँच में चार का भाग दें तो पचपन प्लस पाँच में चार का भाग देंगे तो ये आएगा एक पॉइंट दो पाँच। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो पचपन के अंदर हमें पॉइंट में कोई संख्या नहीं दे रखी है और एक पॉइंट दो पाँच इसमें पॉइंट के बाद में दो पाँच आए है, केवल एक ही संख्या में पॉइंट की संख्या है तो उसको लिख देंगे। अब पूर्णांक भाग को जोड़ेंगे, पचपन और एक हो जाएंगे छप्पन, तो जो हमें आंकड़े दे रखे हैं उनका माध्यक आ जाएगा छप्पन पॉइंट दो पाँच।
आगे क्वेश्चन नंबर सत्रह हमें दे रखा है प्रथम सौ प्राकृत संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न है पांचवीं प्रश्नावली से, तो इसमें भी हमें अथवा में प्रश्न दे रखा है, तो अथवा से पहले वाला देखते हैं। सौ प्राकृत संख्याओं का योग ज्ञात करना है, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह सबसे पहले तो हम लिखेंगे प्रथम सौ प्राकृत संख्याएं, प्रथम सौ प्राकृत संख्याएं। तो इनमें हम देखें पहली प्राकृत संख्या शुरू होती है एक से, एक दो तीन चार और इस प्रकार अंतिम संख्या आ जाएगी सौ। सभी संख्याएं वो समांतर श्रेणी में होंगी। तो यहाँ श्रेणी देते ही एक तो हम लिख सकते हैं इसका प्रथम पद, प्रथम पद ए बराबर हमें दे रखा है एक, दूसरा हम यहाँ से सार्वंतर ज्ञात कर सकते हैं और एक हमें इसका अंतिम पद भी दे रखा है सौ प्राकृत संख्या, तो हम जानते हैं कि अंतिम संख्या क्या होगी, तो अंतिम पद, अंतिम पद को हम लिखेंगे ए एन से और ये हमें दे रखा है सौ। अब यहाँ पे टोटल हमें सौ संख्या दे रखी है, तो पदों की संख्या एन है, उसकी माप है वो हमें सौ दे रखी है, तो एन बराबर सौ। योग ज्ञात करना है, योग का सूत्र लिखेंगे, योग एस एन बराबर, अब योग के हमारे पास दो सूत्र हैं, एक तो है एन बट्टा दो ए प्लस ए एन का और एक है एन बट्टा दो दो ए प्लस एन माइनस एक गुणा डी का। अगर नीचे वाला सूत्र काम में लेंगे तब तो हमें यहाँ पे ए एन और डी सार्वांतर डी ज्ञात करना होगा, और ऊपर वाला सूत्र काम में लेंगे तो उसके लिए हमें एन ए और ए एन का मान चाहिए और ये तीनों चीजें हमें दे रखी हैं। सौ पदों का योग ज्ञात करना है, सौवां पद हमें दे रखा है कि सौवीं जो प्राकृत संख्या है वो सौ होगी, तो ऊपर वाला सूत्र काम में लेते हैं एस एन बराबर एन बट्टा दो A plus A N, S N की जगह सौ बराबर एन की जगह सौ बट्टे दो ए का मान, पहला पद है वो है एक प्लस ए एन, एनवा पद यानी कि सौवां पद वो हमें दे रखा है सौ। अब इसको हल करेंगे तो सौ में दो का भाग देंगे पचास बार, गुणा में आगे ब्रैकेट को हल करें सौ प्लस एक, इनको जोड़ेंगे ये आएगा एक सौ एक। अब पचास का एक सौ एक से गुणा करते हैं तो पचास में लास्ट में जीरो है तो जीरो आ जाएगा। अब एक सौ एक का पाँच से गुणा करते हैं ये आ जाएगा पाँच सौ पाँच, यानी कि प्रथम सौ प्राकृत संख्याओं का योग हो जाएगा पाँच हज़ार पचास। अब अथवा वाला प्रश्न देखते हैं। एपी का प्रथम पद तथा अंतिम पद क्रमशः एक तथा ग्यारह है, यदि इसके पदों का योगफल छत्तीस है तो पदों की संख्या ज्ञात करो। यहाँ पे हमें एक तो दे रखा है प्रथम पद ए का मान और ये हमें दे रखा है एक, एक दे रखा है अंतिम पद, अंतिम पद को लिखते हैं ए एन से और ये हमें दे रखा है ग्यारह, और एक दे रखा है इसके पदों का योगफल, योग को हम लिखते हैं एस एन से, एस एन बराबर दे रखा है छत्तीस। ज्ञात करना है पदों की संख्या एन। तो ए, ए एन और एन के रूप में एस एन का सूत्र होता है हमारे पास, तो वो सूत्र लिखेंगे। एस एन बराबर होता है एन बट्टा दो ए प्लस ए एन और बराबर में दे रखा है छत्तीस।
एन का मान है वो तो हमें ज्ञात करना है, एन बट्टा दो, ए का मान प्रथम पद दे रखा है एक प्लस ए एन, जितने पद होंगे उसमें जो अंतिम पद है, जैसे कि अगर दस पद हैं तो ए एन है वो दसवां पद होगा, तो इसका मान हमें दे रखा है ग्यारह और बराबर में है छत्तीस। सबसे पहले दो को दूसरी तरफ लेके आते हैं या फिर ब्रेक कॉल कर दें पहले, एन बट्टा दो गुणा में एक और ग्यारह को जोड़ेंगे ये हो जाएंगे बारह और बराबर में है छत्तीस। अब बारह के अंदर दो का भाग चला जाएगा छः बार, तो एन गुणा छः बराबर छत्तीस। हमें एन का मान ज्ञात करना है तो एन के गुणा में छः दूसरी तरफ भाग में आ जाएगा, तो छत्तीस के भाग में छः, छत्तीस में छः का भाग देंगे तो ये जाएगा छः बार, तो एन बराबर छः। तो जो हमें श्रेणी दे रखी है जिसका प्रथम पद एक और अंतिम पद ग्यारह तथा इसके पदों का योग छत्तीस है, उसमें टोटल पदों की संख्या वो एन बराबर होगी छः। आगे अठारह नंबर प्रश्न, ये प्रश्न आएगा प्रश्नावली नंबर सात से। इसमें अथवा से पहले तो हमें दे रखा है बिंदुओं P माइनस तीन चार और Q चार पाँच को जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। हमें दो बिंदु दे रखे हैं, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने से एक रेखाखंड बनेगा और उस रेखाखंड को समत्रिभाजित, सम का मतलब समान, त्रि का मतलब तीन, भाजित का मतलब भाग करने वाला, समान तीन भागों में बांटने वाले बिंदुओं के हमें निर्देशांक ज्ञात करने हैं। इनके यहाँ पे विभाजन जो सूत्र है वो काम में आएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, इसमें हमें एक बिंदु पहला है P, वो तो दे रखा है माइनस तीन चार और दूसरा बिंदु Q है वो हमें दे रखा है चार पाँच। दोनों बिंदुओं को मिलाएंगे एक रेखाखंड बनेगा। अब इस रेखाखंड पर अगर हम दो बिंदु ले लें तो इसके तीन भाग हो जाएंगे और ये तीनों भाग हैं वो हमें क्या दे रखे हैं, समान दे रखे हैं। समान दे रखे हैं यानी कि अगर पहले भाग की लंबाई एक सेंटीमीटर है तो दूसरे की लंबाई भी एक सेंटीमीटर होगी और तीसरे भाग की लंबाई भी एक सेंटीमीटर। इसी प्रकार अगर पहले भाग की लंबाई दो सेंटीमीटर है तो दूसरे की भी दो सेंटीमीटर और तीसरे की भी दो सेंटीमीटर, यानी कि तीनों की लंबाई है वो समान है। हम ये मान लेते हैं कि बिंदु आर और एस हैं वो इस पी क्यू रेखाखंड को दो समान भागों में विभाजित कर रहे हैं। पी पहला बिंदु है, इसके निर्देशांक तो हो जाएंगे एक्स वन वाई वन और क्यू दूसरा बिंदु है, इसके निर्देशांक हो जाएंगे x two y two. R के निर्देशांक तीसरा बिंदु है, इसके निर्देशांक हम लिख दें एक्स थ्री वाई थ्री और एस चौथा बिंदु है तो इसके निर्देशांक हम लिख दें एक्स फोर वाई फोर, क्योंकि बिंदु के निर्देशांक को एक्स वाई से लिखते हैं, नीचे एक दो तीन लिखते हैं। ये ये दर्शा रहा है कि कौन सा बिंदु है, ये पहला बिंदु है या दूसरा बिंदु है। सबसे पहले बिंदु आर के निर्देशांक हम ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे कि मानना।
बिंदु आर जिसके निर्देशांक x com three comma y three है, वह दूसरा बिंदु एस जिसके निर्देशांक एक्स चार कोमा वाई चार हैं, रेखाखंड पी क्यू को, पी और क्यू को मिलाएंगे रेखाखंड बनेगा पी क्यू, तो रेखाखंड पी क्यू को समत्रिभाजित करते हैं, समत्रिभाजित करते हैं। सबसे पहले बिंदु आर के लिए हम देखें, बिंदु आर के लिए, क्योंकि अगर हमें विभाजन बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है इसका मतलब हमें अनुपात दिया होगा, और अनुपात अगर नहीं दे रखा होता है तो किसी न किसी एक निर्देशांक को हमें देना आवश्यक होता है। तो यहाँ पर हमें अनुपात दे रखा है, और अनुपात किस रूप में दे रखा है देखो, हमें यहाँ पे बिंदु दे रखा है आर, और बिंदु आर है वो इसको दो भागों में बांट रहा है, पी से आर तक की दूरी और आर से क्यू तक की दूरी। तो अगर पी से आर तक की दूरी एक इकाई है तो आर से क्यू तक की दूरी, तो इसमें आर से एस तक की दूरी और एस से क्यू तक की दूरी, ये दो दूरियां शामिल हैं। तो पी से आर तक की दूरी अगर एक सेंटीमीटर है तो आर से क्यू तक की दूरी होगी फिर दो सेंटीमीटर। तो बिंदु आर है वो पी क्यू रेखाखंड को एक अनुपात दो में विभाजित कर रहा है। बिंदु आर रेखाखंड पी क्यू को, रेखाखंड पी क्यू को एक अनुपात दो में विभाजित करता है, दो में विभाजित करता है, क्योंकि पी आर बिंदु है इसके बाईं तरफ एक भाग है और दाईं तरफ दो भाग है। एक अनुपात दो में विभाजित करता है और विभाजन अनुपात को हम लिखते हैं एम वन अनुपात एम टू से। तो ये हमारे पास आ गया एक अनुपात दो, इसका मतलब एम वन का मान एक है और एम टू का मान दो है। अब हम विभाजन अनुपात दे दिया तो अब इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कर सकते हैं। बिंदु आर का एक्स निर्देशांक, बिंदु आर का एक्स निर्देशांक, और एक्स निर्देशांक को ज्ञात करने का जो सूत्र होता है उसका तरीका है कि m x plus m x लिख दें और भाग में लिख दें एम प्लस एम। अगर पहले में एम के नीचे एक लगाएंगे तो आगे आ जाएगा एक्स की जगह दो, और पहले में एम की जगह दो लगाएंगे तो आगे एक्स के नीचे आ जाएगा एक, यानी कि m one x two plus m two x one और भाग में m one plus m two. अब ये सारे मान हमें दे रखे हैं, m one m two x one x two, ये मान रखेंगे। बिंदु आर का जो एक्स निर्देशांक है उसको हमने लिखा है एक्स थ्री से, तो एक्स थ्री बराबर एम वन, एम वन का मान हमारे पास है एक गुणा में x two, x two, P Q रेखाखंड है तो क्यू बिंदु है वो दूसरा बिंदु होगा, और इसका जो एक्स निर्देशांक है वो हमें दे रखा है चार प्लस में एम टू, एम टू का मान है दो गुणा एक्स वन, पहले बिंदु का एक्स निर्देशांक, पहला बिंदु पी है जिसका एक्स निर्देशांक है माइनस तीन, और भाग में है m one plus m two, तो एम वन का मान एक प्लस एम टू का मान दो, तो इस प्रकार एक्स थ्री का मान ज्ञात हो जाएगा। एक को चार से गुणा करेंगे चार, दो को माइनस तीन से गुणा करेंगे तो ये आ जाएंगे माइनस छः और भाग में एक और दो हो जाएंगे तीन, चार में से छः घटाएंगे तो छः में से चार घटाते हैं दो, बड़ी संख्या माइनस के माइनस के दो भाग में तीन, तो बिंदु आर का एक्स निर्देशांक आ गया माइनस दो बट्टे तीन। इसी प्रकार हम ज्ञात करेंगे बिंदु आर का वाई निर्देशांक, और वाई निर्देशांक को ज्ञात करने का जो सूत्र है वो है m one y two plus m two y one बट्टे m one plus m two. Y निर्देशांक को हमने लिखा है वाई थ्री से बराबर एम वन का मान हमारे पास है एक गुणा में वाई टू, पी क्यू रेखाखंड है तो क्यू का वाई निर्देशांक और क्यू का जो वाई निर्देशांक है वो हमें दे रखा है पाँच, तो वाई टू की जगह पाँच प्लस एम टू का मान दो गुणा वाई वन, पहले बिंदु का वाई निर्देशांक और पहले बिंदु का वाई निर्देशांक है वो हमें दे रखा है चार, तो वाई वन की जगह आ जाएगा चार भाग में m one plus m two, m one की जगह एक और एम टू की जगह दो, वाई थ्री बराबर, अब दो दो संख्याओं का गुणा करेंगे, एक का पाँच से गुणा पाँच प्लस दो का चार से गुणा दो चौके आठ और भाग में एक और दो हो जाएंगे तीन, पाँच और आठ को जोड़ेंगे तो वाई थ्री बराबर तेरह बट्टे तीन, तो एक्स थ्री का मान आ गया माइनस दो बट्टे तीन और वाई थ्री का मान आ गया तेरह बट्टे तीन। तो अतः बिंदु आर, अतः बिंदु आर पहले एक्स निर्देशांक माइनस दो बट्टा तीन और फिर वाई निर्देशांक तीन बट्टा तीन है। ये तो हो गया विभाजन बिंदुओं में पहला विभाजन बिंदु आर। अब दूसरा विभाजन बिंदु एस ज्ञात करेंगे। तो अब आगे हम लिखेंगे बिंदु एस के लिए, बिंदु एस के लिए, बिंदु एस के लिए हम देखें तो यहाँ पे एस बिंदु है, इसके बाईं तरफ तो दो भाग हैं और दाईं तरफ एक भाग है, बाईं तरफ दो भाग और दाईं तरफ एक भाग, तो ये इसको दो अनुपात एक में विभाजित कर रहा है। तो हम लिखेंगे कि बिंदु एस, बिंदु एस जिसके निर्देशांक एक्स फोर वाई फोर हैं, रेखाखंड पी क्यू को, रेखाखंड पी क्यू को दो अनुपात एक में विभाजित करता है, एक में विभाजित करता है, इसलिए विभाजन अनुपात एम वन अनुपात एम टू बराबर होगा यहाँ पे दो अनुपात एक, तो यहाँ एम वन बराबर होगा दो और एम टू बराबर होगा एक। अब विभाजन बिंदु का जो सूत्र है, विभाजन सूत्र, उसको काम में लेके इसका एक्स और वाई निर्देशांक ज्ञात करते हैं। बिंदु एस का एक्स निर्देशांक, एक्स निर्देशांक को ज्ञात करने का सूत्र होता है M one X two plus M two X one बट्टे M one plus M two. अब क्योंकि रेखाखंड पी क्यू है तो पी के निर्देशांक एक्स वन वाई वन और क्यू के निर्देशांक एक्स टू वाई टू होंगे। एक्स निर्देशांक को हमने लिखा है एक्स फोर से, एम वन का मान दो गुणा एक्स टू, बिंदु क्यू का एक्स निर्देशांक ये हमारे पास है चार, प्लस में एम टू का मान एक गुणा एक्स वन, बिंदु पी का जो एक्स निर्देशांक है वो है माइनस तीन और भाग में M one plus M two दो प्लस एक, एक्स फोर बराबर आ जाएगा दो को चार से गुणा करेंगे आठ, प्लस एक को माइनस तीन से गुणा करेंगे माइनस के तीन और भाग में दो और एक हो जाएंगे तीन, तो एक्स फोर बराबर आ जाएगा आठ में से तीन घटाएंगे पाँच बट्टे तीन। अब आगे बिंदु एस का वाई निर्देशांक, बिंदु एस का वाई निर्देशांक, तो वाई निर्देशांक को ज्ञात करने का सूत्र होता है M one Y two plus M two Y one बट्टे M one plus M two. अब बिंदु पी है उसके निर्देशांक तो दे रखे हैं माइनस तीन चार और क्यू के निर्देशांक दे रखे हैं चार कोमा पाँच, ये तो हो गए एक्स वन वाई वन और ये हो गए एक्स टू वाई टू। बिंदु एस के वाई निर्देशांक को हमने लिखा है वाई फोर से बराबर एम वन, विभाजन अनुपात में एम वन का मान है दो गुणा में वाई टू, दूसरे बिंदु का वाई निर्देशांक है पाँच प्लस एम टू का मान एक गुणा वाई वन, पहले बिंदु का वाई निर्देशांक है चार बट्टे एम वन दो प्लस एम टू एक, वाई फोर बराबर आ जाएगा दो को पाँच से गुणा करेंगे दस और एक को चार से गुणा करेंगे चार बट्टे दो और एक हो जाएंगे तीन, वाई फोर बराबर दस और चार चौदह बट्टे तीन। तो अतः बिंदु एस, अतः बिंदु एस पाँच बट्टा तीन कोमा चौदह बट्टा तीन है और यही दो बिंदुओं के निर्देशांक हमें ज्ञात करने थे। आगे अथवा में ये भी सातवें प्रश्नावली का ही प्रश्न है, वह अनुपात ज्ञात कीजिए जबकि बिंदु माइनस तीन पी बिंदुओं माइनस पाँच कोमा माइनस चार और माइनस दो कोमा तीन को अंत्य विभाजित करता है, पी का मान भी ज्ञात कीजिए। अथवा से पहले जो हमें दिया था उसमें हमें सम त्रिभाजित दे रखा था, इनके समान तीन भागों में विभाजित दे रखा है, इसका मतलब हमें विभाजन अनुपात दे रखा था और विभाजन बिंदु के निर्देशांक पूछे थे और इसके अंदर हमें विभाजन बिंदु में से एक निर्देशांक है वो दे रखा है, एक्स निर्देशांक दे रखा है और विभाजन अनुपात है वो ज्ञात करना है। तो सबसे पहले बिंदुओं को नाम देते हैं, जो दो बिंदु हमें दे रखे हैं, बिंदुओं माइनस पाँच और माइनस चार और माइनस दो कोमा तीन को माइनस तीन पाँच माइनस तीन कोमा पी है वो अंत विभाजित करता है। तो हमें दो बिंदु ए बिंदु है वो तो दे रखा है माइनस पाँच चार और दूसरा बिंदु दे रखा है माइनस दो तीन, जिसे नाम देंगे हम बिंदु बी।
और इन दोनों को मिलाते हैं तो इस पे एक अन्य बिंदु दे रखा है जिसके निर्देशांक हमें दे रखे हैं माइनस तीन पी, इसे नाम दे देते हैं बिंदु सी। तो हम मान लेते हैं कि माना बिंदु सी रेखाखंड ए बी को, रेखाखंड ए बी को के अनुपात एक में विभाजित करता है, के अनुपात एक में विभाजित करता है और विभाजन अनुपात है वो हम लिखते हैं एम वन अनुपात एम टू और ये हमें दे रख, हमने मान लिया के अनुपात एक। इसका मतलब एम वन का मान है वो तो हो गया के और एम टू का मान है वो हो गया एक। अगर हम विभाजन अनुपात एम वन अनुपात एम टू मान के चलें उससे भी ये प्रश्न हो सकता है। अब हमें ये देखना है कि जो हमें विभाजन बिंदु दे रखा है उसका हमें कौन सा निर्देशांक दे रखा है। अगर हमें x निर्देशांक दे रखा है तो हम x निर्देशांक लेके चलेंगे और अगर हमें y निर्देशांक का मान दे रखा है तो हम y निर्देशांक का मान लेके चलेंगे। तो यहाँ पे हमें जो विभाजन बिंदु का निर्देशांक दे रखा है वो x निर्देशांक दे रखा है, y निर्देशांक p दे रखा है, वो एक अज्ञात राशि दे रखी है। तो विभाजन बिंदु का x निर्देशांक लेके चलेंगे। तो विभाजन बिंदु C का x निर्देशांक, विभाजन बिंदु C का x निर्देशांक बराबर, और x निर्देशांक को ज्ञात करने का सूत्र होता है m one x two plus m two x one बट्टे m one plus m two. X निर्देशांक इसकी माप हमें दे रखी है, ये हमें दे रखा है माइनस तीन बराबर एम वन का मान हमारे पास है के गुणा एक्स टू। अब क्योंकि रेखाखंड ए बी है तो ए के निर्देशांक तो है एक्स वन वाई वन और बी के निर्देशांक है x two y two. X two का मान है वो हमें दे रखा है माइनस दो प्लस एम टू का मान है एक गुणा एक्स वन, पहले बिंदु का एक्स निर्देशांक हमारे पास है माइनस पाँच और भाग में m one plus m two, m one का मान है के प्लस एम टू का मान है एक। अब के प्लस एक भाग में ये दूसरी तरफ गुणा में आ जाएगा तो माइनस तीन के गुणा में आ जाएगा के प्लस एक बराबर में के का माइनस दो से गुणा करेंगे तो प्लस का माइनस से गुणा माइनस, संख्या दो है और चर राशि की है, फिर आगे प्लस एक का गुणा माइनस पाँच से करेंगे तो प्लस का माइनस से गुणा माइनस और पाँच एकम पाँच। अब माइनस तीन का ब्रैकेट के अंदर गुणा करते हैं तो माइनस तीन का के से गुणा करेंगे तो माइनस तीन के और फिर माइनस तीन का एक से गुणा करेंगे तो माइनस के तीन और बराबर में माइनस दो के और माइनस पाँच। अब के के पदों को एक तरफ और बिना के के पदों को दूसरी तरफ लेके आते हैं तो माइनस का तीन के, माइनस के दो के ये हो जाएंगे बाईं तरफ प्लस के दो के, बराबर में हमें पहले से माइनस पाँच दे रखा है, माइनस के तीन है ये हो जाएंगे प्लस के तीन। हल करेंगे इनको तो दोनों संख्याएं विपरीत चिन्ह की घटाव हो जाएगा, तीन में से दो घटाएंगे एक के बचेगा और वो बचेगा माइनस का, बराबर में।
माइनस पाँच प्लस तीन विपरीत चिन्ह की संख्या घटाव करेंगे, पाँच में से तीन घटाएंगे दो बचेंगे, बड़ी संख्या माइनस के तो माइनस के दो, दोनों संख्या माइनस की है तो दोनों तरफ माइनस का गुणा कर देते हैं। माइनस का गुणा करेंगे तो माइनस को माइनस से गुणा करेंगे चिन्ह प्लस हो जाएगा, के बराबर दो आ गया। अब विभाजन अनुपात हम मान के चले थे के अनुपात एक, तो के को हम लिख सकते हैं के बट्टा एक और दो को लिख सकते हैं दो बट्टा एक। इसका मतलब के अनुपात एक है वो हमारे पास आ गया दो अनुपात एक। एक तो हमें यही चीज ज्ञात करनी थी कि इसका विभाजन अनुपात क्या है, किस अनुपात में विभाजित करता है, तो बिंदु सी है वो दो अनुपात एक में विभाजित करता है। दूसरा हमें क्या ज्ञात करना था, P का मान भी ज्ञात कीजिए। P यहाँ पे क्या है, y निर्देशांक है, तो अब हम ज्ञात करते हैं बिंदु C का y निर्देशांक, और बिंदु C का y निर्देशांक ज्ञात करेंगे तो y निर्देशांक को ज्ञात करने का सूत्र होता है m one y two plus m two y one बट्टे m one plus m two. Y निर्देशांक यहाँ पे हमें दे रखा है P बराबर एम वन का मान, अब एम वन हमारे पास है के अनुपात एक और के अनुपात एक का मान हमारे पास आया दो अनुपात एक, तो एम वन का मान तो आ गया दो और एम टू का मान आ गया एक, तो एम वन का मान तो दो गुणा में वाई टू, वाई टू है यहाँ पे दूसरे बिंदु का वाई निर्देशांक, तो दूसरा बिंदु बी है जिसका वाई निर्देशांक है तीन प्लस एम टू, दूसरा जो अनुपात है वो हमें दे रखा है एक और गुणा में वाई वन, वाई वन का मतलब पहले बिंदु का वाई निर्देशांक और ये हमारे पास है माइनस चार और भाग में m one plus m two, तो एम वन का मान दो प्लस एम टू का मान एक। अब इसको हल करेंगे तो पी का मान आ जाएगा पी बराबर दो को तीन से गुणा करेंगे छः, एक को माइनस चार से गुणा करेंगे माइनस चार और भाग में दो और एक हो जाएंगे तीन, तो P बराबर आ जाएगा छः में से चार घटाएंगे दो बट्टा तीन, और यही चीज़ हमें ज्ञात करनी थी।